Theorem. The position vector of a point on the anchor ring is r in is equal to b plus a cos of u into cos of v, b plus a cos of u into sine of v, a sine of u. ये हमारे पास एंशर रिंग की एक डेफिनेट इक्वेशन है। ये एक, हमारे पास प्रूव्ड इसका जो है वो सोल्यूशन है कि एंशर रिंग की हमारे पास जो position vector होता है वो इसी के इक्वल होता है। वेयर हमारे पास यहाँ पे उन्होंने दिया हुआ है कि बी ज़ीरो ज़ीरो, ये एक हमें इंटरवल दिया हुआ है, इज़ द सेंटर, ये हमारे पास जो एंशर रिंग है उसका सेंटर है। और सेंटर कैसे है, of the circle and Z axis, Z axis के अलोंग है। तो देन हमने जो जी एक्सिस है वो एक्सिस ऑफ रोटेशन होगा, इसको हमने प्रूफ करना है इस theorem में। तो प्रूफ हम ऐसे करते हैं, taking the axis of revolution as the Z axis. अब हमने जो रेवोल्यूशन वाला एक्सिस लेना है उसको हमने जी एक्सिस को यहाँ पे लेना है and generating circle in the X O Z. X O Z के अलोंग हमारे हमने एक सर्कल बनाना है। सर्कल इस तरह से बनाना है, जी एक्सिस उसमें रेवोल्यूशन एक्सिस होगा। तो देन हमने उसके जो पॉइंट है वो बी ओ ओ ले लेना है, सी पॉइंट एक्स एक्सिस पे। अब इसको हम यहाँ पे ड्रॉ भी करेंगे, ड्रॉ करने से ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। अब हमने यहाँ पे जो है फर्स्टली हमने क्या करना है कि फाइंड करने हैं पॉइंट ए के कोऑर्डिनेट्स। एक हम एक ए पॉइंट लेट करेंगे एक्स एक्स एक्सिस पे। यहाँ पे पहले मैं आपको बता देती हूँ, फिर ड्रॉ भी करेंगे। तो हमने सबसे पहले यहाँ पे जो रिक्वायरमेंट्स है वो लिख लेते हैं कि एक्चुअली में हमने ड्रा करना क्या है। ड्रा हमने एक्स वाई ज़ी प्लेन करना है, उसका ओरिजिन ओ होगा। एक्स एक्सिस के अलोंग हमने एक पॉइंट लेना है जिसमें सी बी ओ होगा एक्स एक्सिस पे, वहाँ पे हमने एक्स ओ ज़ी प्लेन बनाना है। तो हमने फर्स्ट क्या करना है, फाइंड करने हैं कोऑर्डिनेट्स पॉइंट ए के सर्कल के ऊपर। फिर हमने लेट क्या करना है कि जो सी ए है वो एक एंगल बना रहा है U with the X axis. इस तरह से पॉइंट लेना है हमने कि जो हमारा सी ए लाइन होगी वो एंगल बनाए एक्स एक्सिस के साथ, जिसको हम यू का नाम देंगे। फिर जो हमारे पास एक्स कोऑर्डिनेट्स होंगे ए के, वो बी प्लस ए को यू, वो जैसा कि हमें पैरामीट्रिक इक्वेशन भी गिवन है, तो उसमें हमारे पास जो फर्स्ट चीज़ होती है वो एक्स की होती है, सेकंड वाली वाई की होती है और थर्ड वाली जी की होती है। तो इसमें हमने जो एक्स कोऑर्डिनेट लेना है ए का वो B plus A cos U लेना है और जो जी कोऑर्डिनेट होगा वो ए साइन यू होगा। यहाँ पे चूँकि हम जो है वो ए के पॉइंट की बात करेंगे और इस ए पॉइंट को हम एक्स और जी के दरमियान बात करें तो इसमें हमने जो कोऑर्डिनेट है वो एक्स और जी का ही लेना है। तो हमारे पास जो पेयर बनेगा वो B plus A cos U जो कि एक्स का कोऑर्डिनेट है और साथ हमारे पास यहाँ पे जी का कोऑर्डिनेट जो कि ए साइन ऑफ यू है। अब हमने ड्रॉ देखे यहाँ पे किया है एक्स वाई जी प्लेन जिसमें ओरिजिन हमारे पास ओ है और यहाँ पे हमने एक पॉइंट ए लेट किया है जो कि यहाँ पे हमारे पास पॉइंट ए है। ये पॉइंट ए है और इस पॉइंट को हमने सी कहा है जो इसको जी एक्सिस के साथ मिला रहा है और ये हमने इसका परपेंडिकुलर गिरा दिया है एक्स एक्सिस पे। अब इनके दरमियान जो एंगल बन रहा है वो यू है। अब हमने ये वाला जो पॉइंट है और ये वाला पॉइंट है इस इनको इस तरह से हमने मिलाना है कि यहाँ पे एक सर्कल ड्रॉ हो जाए। सर्कल ड्रा हो गया और इसको हमने ये जो हमारे पास position vector इसको हमने बी का नेम दिया। अब यहाँ पे हमने जो पॉइंट पी लेट किया है वो एक्स वाई जी है, be the position of the point A.
हमने यहाँ पे लेट किया है कि let point P X Y Z be the position of the point A after the generating circle. Circle को जनरेट करने के बाद जो पॉइंट ए पी हमने लिया है वो हमारे पास क्या है, पॉइंट ए का position vector है थ्रू एन एंगल वी, जिसका एंगल क्या होगा, वी होगा। Since the point A describe a circle about the z axis, because हमारे पास जो पॉइंट ए लिया था उसने एक सर्कल डिस्क्राइब किया है z axis के अलोंग, तो जो डिस्टेंस होगा पॉइंट पी का z axis से वो क्या होगा, एक्चुअली में रेडियस होगा, रेडियस होगा उस सर्कल का जो कि हमने कैसे बनाया है, एक्स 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 जो कोऑर्डिनेट था उससे बनाया B plus A cos U से, B plus A cos U जो एक्स का कोऑर्डिनेट था उससे हमने जो सर्कल बनाया है, उसके बाद हमने जो पॉइंट पी लेट किया है वो एक्चुअली में हमारे पास क्या होगा, ये वाला पॉइंट, ये हम यहाँ से जो ले रहे हैं ना, ये एक्चुअली में सर्कल है, सर्कल का यहाँ पे कहीं हमारे पास सेंटर होगा और सेंटर का ओरिजिन से जी एक्सिस से जो हमारे पास डिस्टेंस होगा वो एक्चुअली में क्या होगा, रेडियस होगा। Since it has been revolve through an angle V, अब ये जो है हमने सर्कल जो रिवॉल्व किया है, डिस्क्राइब किया है, ये जी एक्सिस के अराउंड रिवॉल्व करेगा, रिवॉल्व करेगा किस एंगल के through, V X, V angle के through, its X and Y coordinate. तो जब वो रिवॉल्व करेगा तो उसका जो एक्स और वाई कोऑर्डिनेट होगा वो हमारे पास हो जाएगा X coordinate B plus A cos of U into cos V हो जाएगा, और जो हमारे पास उसका वाई कोऑर्डिनेट है वो B plus A cos of V sine V आ जाएगा। तो देन हमारे पास जो पॉइंट ए और पॉइंट पी है उनको इकट्ठा अगर हम देखें for the point A as well as for the point P, its Z coordinate, तो दोनों के लिए चूँकि जैसे ही हमारे पास एक पॉइंट है वैसे ही पॉइंट पी है, बिकॉज पॉइंट ए भी हमने एक्स के एक्स एक्सिस के अलोंग लिया है, पॉइंट पी भी एक्स एक्सिस के अलोंग लिया है, तो दोनों के लिए जो हमारा जी कोऑर्डिनेट होगा वो सेम होगा जो कि है A sine U is always a constant, और ये जो है वो हमेशा कांस्टेंट रहेगा बिकॉज पी और ए दोनों ही एक्स एक्सिस पे हैं और इस पे जो जी एक्सिस का है वो इफेक्ट नहीं है। Hence the position vector of the point P, अब हमने पॉइंट पी का position vector लेना है। पॉइंट पी के लिए हमने एक्स और वाई भी लिख लिए हैं और जी जो है वो ए वाला ही है, तो उसके जो कोऑर्डिनेट्स है वो क्या आ जाएंगे, B plus A cos U cos V, B plus A cos U sine V, A sine U. यही एक्चुअली में हमारे पास एंशर रिंग की जो थी वो इक्वेशन थी। तो इसमें जो यू है हमारे पास वो ज़ीरो से टू पाई के दरमियान है और जो वी है वो भी ज़ीरो से टू पाई, मतलब हमारे पास ये है थ्री थ्री डी जो सिस्टम है उसके दरमियान में ही रिवॉल्व करते हैं। अब हम कंडीशंस देख लेते हैं कि अगर you constant होता है तब क्या इफेक्ट होता है, अगर we constant होता है तब क्या इफेक्ट होता है। तो where U is equal to constant, अगर हम यहाँ पे यू को कांस्टेंट लेते हैं तो जो सी ए आएगा, सी ए जो हमने सर्कल डिस्क्राइब किया था वहाँ पे जो पॉइंट्स ए और सी था वो फिक्स्ड होगा और revolves about the Z axis. जब you constant होगा तो जो उसके हमारे पास जो सी से ए का डिस्टेंस है वो भी कांस्टेंट हो जाएगा, जब वो कांस्टेंट होगा तो वो जी एक्सिस के अलोंग क्या करेगा, रिवॉल्व करना शुरू कर देगा। Hence it is a circle. जब कोई कांस्टेंट चीज़ रिवॉल्व करना शुरू करती है तो वो हमारे पास बेसिकली क्या करती है, सर्कल को ही डिस्क्राइब करती है।
सर्कल का हमारे पास एक बन जाएगा और सर्कल कौन से रिंग पे बनेगा, जो इस रिंग की हमने ये जो इक्वेशन लिखी है ये एक्चुअली में, ए, सर्कल उसी सर्कल की इक्वेशन है जो हमने यहाँ पे, ए, डिस्क्राइब किया है। तो एक्चुअली में जो ये जो इक्वेशन है ये एंशर रिंग की इक्वेशन है, तो हम कहेंगे जो सर्कल डिस्क्राइब हुआ है वो एंशर रिंग पे ही डिस्क्राइब हुआ है। और जो यहाँ पे हमें कर्व्स मिलेंगे वो कर्व्स हो जाएंगे पैरेलल, बिकॉज वो एक कांस्टेंट पॉइंट के थ्रू मिले हैं तो हम उन कर्व्स को पैरेलल कर्व्स बोलेंगे। देन सेकंड कंडीशन ये है कि अगर v कांस्टेंट हो जाए, जब v कांस्टेंट हो जाएगा तो प्लेन जो है रोटेटिंग प्लेन जो हमारे पास था थ्रू v के थ्रू वो फिक्स्ड हो जाएगा। हेंस द पैरामीट्रिक कर्व्स, तो जो हमारे पास u की वैल्यू यहाँ पे ज़ीरो से टू पाई के दरमियान होगी वो हमारे पास एक्चुअली में क्रॉस सेक्शन हो जाएगा, इंटरसेक्शन हो जाएगा उस प्लेन का एंशर रिंग के थ्रू। तो हमारे पास जो, अ, एंशर रिंग होगा वो सर्कल के जनरेटर का काम करेगा। देन हमारे पास जो इन प्लेन्स के थ्रू जो है वो सर्कल बनेगा उनको हम मरीडियंस, अ, भी बोलते हैं। मरीडियंस आर सर्कल्स, अ, कि वो हमारे पास एक्चुअली में सर्कल्स ही बनेंगे। अब हमारे पास जो एंशर रिंग की अ, इक्वेशन है उसको हम आर कंसिडर करते हैं और नेक्स्ट इसकी कंडीशंस को प्रूव करने के लिए हमें आर वन और आर टू की ज़रूरत है। तो उसके लिए हम आर वन और आर टू लिख लेते हैं। R one partial derivative of r with respect to u निकाला हमने, इसका आंसर ये आ जाएगा, और partial derivative of r with respect to v r two के इक्वल है तो उसका आंसर हमारे पास ये आ जाएगा। अब हम अगर इन दोनों इक्वेशंस का डॉट प्रोडक्ट लें तो वो ज़ीरो के इक्वल आता है। जब किसी भी दो इक्वेशंस का डॉट प्रोडक्ट ज़ीरो के इक्वल आ जाए तो इसका मतलब वो ऑर्थोगोनैलिटी को शो कर रही हैं। तो यहाँ पे जो पैरामीट्रिक कर्व्स हमने लिए थे वो क्या है, ऑर्थोगोनल है। देन हम इन दोनों इक्वेशंस का क्रॉस प्रोडक्ट लेते हैं। क्रॉस प्रोडक्ट की इक्वेशन जब हम लिखते हैं तो वो आंसर आता है minus into b plus a cos u into a cos u cos v, a cos u sine v और ए साइन यू। ये हमारे पास क्रॉस प्रोडक्ट है। Since b greater than a the above vector is negative. अगर हमारे पास जो बी है वो ए से ग्रेटर है, जो बी पॉइंट हमने लिया था, बी हमने जो था वो एक्स एक्सिस के लोगों के एक पॉइंट लिया था, वो ए से ग्रेटर था। जब ए से ग्रेटर था तो जो ऊपर वाला हमारे पास ये वेक्टर आया है R one cross R two, ये नेगेटिव आया for the range of values of u and v। अब यहाँ पे यू और वी की कोई भी रेंज हो, उसकी रेंज हमने ज़ीरो से टू पाई ली थी, तो उसके लिए जो हमारे पास वेक्टर आया है उन दोनों का क्रॉस प्रोडक्ट वो नेगेटिव आया है, तो इसका मतलब जो नॉर्मल होगा हमारा वो इनसाइड डायरेक्टेड टू इनसाइड होगा एंशर रिंग के। तो इसका मतलब हम जब इसका मैग्नीट्यूड लेंगे वो ऑलवेज पॉजिटिव आएगा। मैग्नीट्यूड जो होगा वो ऑलवेज कैसे पॉजिटिव आएगा, बिकॉज यहाँ पे हम मोड लेते हैं तो मोड जो है वो नेगेटिव वैल्यू इफेक्ट नहीं करती, नेगेटिव वैल्यू को भी पॉजिटिव कर देगा। अब यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट नोट है, the coordinates of a point P on the generating circle, point A sorry, generating circle पे जो हमने एक पॉइंट ए लिया था In X O Z plane, X O Z plane पे उसके अलोंग जो हमारे पास उसके कोऑर्डिनेट्स थे वो थे B plus A cos U, वहाँ पे वाई हमारे पास ज़ीरो था और जी था हमारे पास A sine U. Hence taking g of u, अगर हम जी ऑफ यू यहाँ पे लें, एक्स एक्सिस का, अ, उसमें आएगा हमारे पास b plus a cos u, और अगर, अ, एफ ऑफ यू लें तो हमारे पास ए साइन यू आएगा। ये हमने यहाँ पे, अ, जो कंडीशन है वो, अ, एक्चुअली मैं समझने के लिए लिखी है, यही हमने ऊपर यूज़ की थी जब हमने वहाँ पे एक्स और जी का प्लेन को शो किया था, वाई उसमें नहीं था तो वहाँ पे हमने सिर्फ एक्स और जी ही लिख लिया था डायरेक्ट। और अगर इसको इस तरह से लिख लें तो ये भी बिल्कुल सही वही रोल प्ले करेगा, यहाँ पे वाई ज़ीरो हो जाएगा, एक्स और जी की वैल्यू जो है वो यूज़ हो जाएगी।